आंखों के तिर्शेपन से लोगों को कई परिशानियों का सामना करना पड़ता है यहां तक की लोगों को हसी का पात्र भी बनना पड़ता है इस भेंगेपन से निजाद दिलाने में राजधानी के श्री गनेश बिनायक आई हॉस्पिटल ने सफलता हासिल की है स्री गनेश बिनायक नेतर चिकित साले के डारेक्टर डॉक्टर चारू दत कलमकार ने ऐसे ही कई मरीजों को उनके भेंगेपन से निजाद दिलाया है चिकित सक की माने तो जब दोनों आखे एक साथ मिलकर एक ही दिशा पर ध्यान केंदरित करने में अक्षम हो जाती है तो वह स्थिती को भेंगापन कहा जाता है जिसका इलाज अब 36 गड़ की राजधानी में ही संभव है जिसमें एक से दो दिन बस लगता है और इस बिमारी से पूरी तरह से निजाद मिल जाती है यह बिमारी जन्मजाद भी होता है और कभी-कभी किसी बिमारी के चलते ऐसी स्थिती बन जाती है आँखों के तिर्चेपन की सरजरी कम खर्च में अब संभव है इसके लिए अब दूसरे राज्यों में भटकने की जरूरत नहीं है स्विन्ट या तिर्चेपन आखों का या तो अंदर या पकार जाने की बिमारी को बोलते हैं इस प्रेस कोंफरस के मात्यम से उन्चाते हैं कि समारश में ये जागरूपता फैले कि तीछे पन में इलाज में देही ना की जाए और उसको सही समय पे इलाज करवा के आगों को पूनकरण स्वस्त कि रहे भैंगेपन की परिशानी से जूजरह मरीजों ने अपनी परिशानी बताती हुए कहा कि लोगों द्वारा कई बार उन्हें चिड़ाया भी जाता था जो बहुत उन्हें बुरा लगता था लेकिन अब जब इलाज हो गया तो इससे उनका मलोबल भी बढ़ गया है कि अब जदी से करवा लो दो कि पशानी हो सकी है अब जी रेकिर फटे गया है तो इस नितर में मेरा एच्डिन्ट हो गया उसमें मेरा आंप कर दख जागया उसके करद तीर चगए मेरा और मैं गोलते थी कि काव कैसे है तो मैं रोबी डाटे से थी कि यह कभी ट्लिफ हो पाएगा किसी मुपाएगा तो राइपूर में तो सर्व ग्रिशन करके हमारा आंप ठीक कर दे तब से लगता है कि कास हम लोग काग भी सब लोग क्या कि जासे मुक्ति राइपूर स्थित स्री गनेश विनायक हॉस्पिटल में नेत्र विशेश सग्यों द्वारा कई मरीजों को भेंगीपन से मुक्ति दिलाई गई है इलाज के बाद ये मरीज आज बिना किसी तकलीफ के अपनी स्वस्थ आखों के साथ जीवन व्यतीत कर रहे हैं ब्यूर रिपोर्ट देश टीवी